जैशुरियादी दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करती हूं आप सब स्वास्त होंगे मस्थ होंगे सुरकशित होंगे दोस्तों अगर आप भी विवा में आ रही बाधाओं को लेकर बहुत परिशान हो चुके हैं और इन समस्याँ से छुटकार अपाना चाहते हैं तो आज का ये उपाय आपके लिए ही है। हम सब जानते हैं कि यदि हमारे विवा में लगाता डिले होता जा रहा है, बहुत प्रयास करने के बाद भी विवा नहीं हो पा रहा, तो इसके पीछे कारण हमारी कुंडली में ग्रहों का खराब इस्तिती में होना या फिर पित्रदोश का होना होता है। तो दोस्तों, आज मैं आप सब को ऐसा उपाय बताने जा रही हूं जिसके करने से इन दोनों बादाओं से मुक्ति प्राप्त होगी। और शीग्रही विवास संपन हो जाएगा। अगर आपने यह उपाय पूरे नियम से, श्रद्धा भाव से पूरे विश्वास के साथ कर लिया, तो इस नौरात्री आपका विवाय निश्चित ही पक्का हो जाएगा। आपके मन चाहे जीवन साथी से आपका रिष्टा अवश्य ही जुड़ जाएगा। तो चलिए बिना समय गवाय जानते हैं आज का ये करिश्माई उपाय। सबसे पहले तो यह उपाय आपको अमवश्या के दिन करना है। श्राद पक्ष की अमवश्या 25 सेतंबर को है। इस दिन 38 शुप्स नयोग बन रहा है। तो इसका लाप आप भी अवश्य उठाएए। वैसे यह उपाय आप किसी भी अमवश्या पर कर सकते हैं। किसी भी महीने की किसी भी पक्ष की अमवश्या पर किया जा सकता है यह अमवश्या होने के कारण इसका महत्वर अत्यदिक बढ़ गया है। इसलिए आप सबसे कहूंगी कि इस अमवश्या से यह उपाय अवश्य करिएगा। यह उपाय लड़का-लड़की दोनों के लिए है। इसे बच्चे स्वयम अपने लिए कर सकते हैं या फिर माता-पिता बच्चों के लिए यह उपाय कर सकते हैं। उपाय करने के लिए अमवश्या के दिन सुबह ब्रह्म मूर्थ में उठें। इस नानादी करके स्वक्ष हलके रंग के वस्ट धारन करें। काला वा नीले रंग का वस्ट नाधारन करें। इसके पश्चात। सूरी देव को एक रातना करें कि आज आप अपने विवा हे तो उपाय करने जा रहे हैं। प्रभू उसमें सफलता प्रदान करिएगा। मेरा साथ दीजे। फिर एक लोटा जल एक खीका दिया और कुछ सफेद फूल लेकर शिव मंदर जाएं। वहां पहुचकर शिवलिंग के सम्मुक उत् दोस्तों स्रिंगार इस भाति करिएगा कि आप खुद ही मंदर मुगध हो जाएं उस स्रिंगार को देख कर। प्यार से पूरी शर्दा भक्ति के साथ फूल चारोतरप शिवलिंग पर सजा कर अर्पित कीजिए। फिर इसके पश्चात भूले नाथ से प्रातना करें कि आप उपाई करने जा रहे हैं प्रभू कृपा कर उसे स्वीकार कीजिए। कृपा कीजिए हमारी पूजा को सफल करिए। इसके पश्चात पूरे शिव परिवार के हाथ जोड़ कर प्रातना करें विंधि करें उन्हें प्राणाम करें। फिर नंधी महराच के कान में अप एक स्टील का लोटा लेकर साफ लोटा होना चाहिए धुला हुआ उसमें थोड़ा सा गंगा-जल डालें पहले गंगा जल ही डालना है फिर उसे शुद्चळ जल से पूरा भर लें उसके पशाat उसमें जौके ग्यारा दाने याद रहे दोस्तों जोके ग्यारा दाने डालें साथ ही थोड़ी सी काली तिल उसमें डाल लें एवं एक बताशत डाल लें फिर इस जल को लेकर अपने पित्रों का इस्मरण कर अपने कुल देवी देवता का इस्मरण कर अपने इस्ट देव का इस्मरण कर पीपल के पेड़ के पास चाकर यह जो जल आपने बनाया है इसे जड़ में अर्पित करते हैं लोटा इस टेल का ही होना चाहिए इसके पसचा घी का एक दिया प्रजुलित करें फिर ओम नमो भगवते वासुदेव आए मंतर का जाप करते हुए पीपल के पेड़ की ग्यारा परिक्रमा करें मंतर एक बार फिर सुन ले ओम नमो भगवते वासुदेव आए इस मंतर का जाप करते हुए पीपल के पेड़ की ग्यारा परिक्रमा करें परिक्रमा पूरी होने के बाद पीपल देव से अपने पित्रों से एवं सभी देवी देवता से प्रातना करें कि हमस यह उपाई करने में जो भी गलती हुई हो उसके लिए हमें शमा करें तथा इस उपाई को पूर्ण करें इसे स्वीकार करें एवं मुझे शीक्र एवं मन्चाहे विवाह का आशिरवात प्रदान करें इसके पश्चात पीपल देवता के पैर छुकर घर वापस आ जाएं शीक्र फल प्राप्ति है तो कोई भी उपाई अगर आप करना चाहते हैं तो उसे ब्रह्म मुहर्त में ही करना चाहिए अक्सर ब्रह्म मुहर्त में किया हुआ उपाई ही फल देता है क्योंकि ब्रह्म मुहर्त में की गई पूजा देवता और भगवान गर्ण शीक्र ही सहज ही स्वीकार करते हैं उमीद करती हूं आपको उपाय समझ में आया होगा बहुत ही सरल एवं असरदार कारगर उपाय है श्राद पक्ष की अमावस्या होने के कारण इसका महात्वा और भी अधिक बढ़ जाता है इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूं इस उपाय को दोस्तों अगर पहली बार में ही आपका रिष्टा तैह हो जाता है फिर भी पूरे पाँच अमावस्या इसे करना ही करना है पहली बार में अगर तैह हो गया तो फिर दुबारा आपको अपने लिए वर नहीं मांगना है उसके पहली बार के बाद आपको भगवान का रखिएगा मुझे सदा सुहागन होने का आशिरवाद देजिए सौ भाग्य प्रदान कीजिए इस तरह से प्रातना करिएगा लेकिन पाच अमवस्या या उपाई अवश्य करिएगा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक सभी के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए जिससे आगे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें और आप उनका लाव उठा सकें मनों कामना पूरती है तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए उपाई के साथ तब तक आप सब हसते रहें मुस्कुराते रहें खुश रहें जैसरी रादे हर हर महादेव